अध्याय दो अलग अलग quadrant अलग अलग लोग। Audio book by millionaire minds. मेरे उच्च शिक्षित डैडी हमेशा कहा करते थे, आप बूढ़े कुत्ते को नए करतब नहीं सिखा सकते। मैंने कई बार उन्हें Cashflow Quadrant समझाने की पूरी कोशिश की, ताकि उन्हें नई वित्तीय दिशाएँ दिखा सकूँ। उनकी उम्र उस समय लगभग साठ साल की थी और उन्हें यह एहसास हो चुका था कि उनके कई सपने कभी पूरे नहीं हो सकते। ऐसा लग रहा था जैसे उनकी ब्लैक लिस्टिंग राज्य सरकार की दीवारें आगे तक चली गई थी। अब उन्होंने खुद को भी ब्लैकलिस्ट कर लिया था। वे कहते थे, मैंने इसकी कोशिश की, परंतु मैं कामयाब नहीं हुआ। मेरे डैडी उन असफल प्रयासों की ओर इशारा कर रहे थे जो उन्होंने एस quadrant में self-employed परामर्शदाता के रूप में किए थे और बी quadrant के असफल प्रयासों की ओर भी, जब उन्होंने अपने जीवन की अधिकांश जमा पूंजी एक प्रसिद्ध आइसक्रीम फ्रेंचाइजी खरीदने में लगा दी थी, जो चल नहीं पाई, क्योंकि वे बुद्धिमान थे। इसलिए वैचारिक रूप से वह यह समझ गए थे कि हर quadrant में सफल होने के लिए अलग अलग तकनीकी योग्यताओं की आवश्यकता होती है। वे जानते थे कि अगर वे चाहें तो उन योग्यताओं को सीख सकते हैं, परंतु कोई और चीज़ थी जो उन्हें रोक रही थी। एक दिन लंच के दौरान मैंने अमीर डैडी से अपने शिक्षित डैडी के बारे में चर्चा की। अमीर डैडी बोले, तुम्हारे पिता और मैं अंदर से एक जैसे नहीं हैं। हालाँकि हम दोनों ही इंसान हैं और हम दोनों में ही डर, शंकाएँ, विश्वास, शक्तियाँ तथा कमजोरियाँ हैं, परंतु हम इन पर अलग अलग तरीके से प्रतिक्रिया करते हैं। हम अलग अलग प्रतिक्रिया करते हैं। क्या आप इन अंतरों के बारे में बता सकते हैं? मैंने पूछा। अमीर डैडी ने कहा, एक लंच में तो यह संभव नहीं है। बहरहाल, हम इस तरीके से उन अंतरों पर प्रतिक्रिया करते हैं, उसकी वजह से ही हम एक या दूसरे quadrant में बने रहते हैं। जब तुम्हारे डैडी ने ई quadrant से निकलकर बी quadrant में आने की कोशिश की तो वे बौद्धिक रूप से इस प्रक्रिया को समझते थे, परंतु वे इसे भावनात्मक रूप से नहीं संभाल पाए। जब मुश्किलें आईं और उन्हें नुकसान होने लगा तो उन्हें यह मालूम नहीं था कि उन समस्याओं को कैसा सुलझाया जाए। इसलिए वे उसी quadrant की ओर वापस लौट गए जिसमें वे सबसे ज़्यादा आरामदेह महसूस करते थे। ई quadrant और कई बार एस quadrant, मैंने कहा। अमीर डैडी ने अपना सिर हिलाया। धन गंवाने और असफल होने का डर बहुत दुखद होता है और यह डर हम दोनों में है। बहरहाल, इस डर का मुकाबला करते समय वे सुरक्षा खोजने का विकल्प चुनते हैं और मैं स्वतंत्रता खोजने का, और यही मूलभूत अंतर है।
मैंने वेटर को बिल लाने का इशारा करते हुए कहा, हालाँकि हम सब इंसान हैं, अमीर डैडी ने इसे दूसरी तरीके से कहा, परंतु जब बात पैसे की हो और पैसे से जुड़ी भावनाओं पर आती है तो हम सब अलग अलग तरीके से प्रतिक्रिया करते हैं। हमारी इस प्रतिक्रिया से ही अक्सर यह तय होता है कि हम किस क्वाड्रेंट में धन कमाने का विकल्प चुनते हैं। अलग अलग क्वाड्रेंट अलग अलग लोग, मैंने कहा। अमीर डैडी खड़े होते हुए और दरवाजे की तरफ बढ़ते हुए बोले, बिल्कुल ठीक कहा। और अगर आप किसी क्वाड्रेंट में सफल होना चाहते हैं तो आपको सिर्फ तकनीकी योग्यताओं से अधिक जानने की ज़रूरत है। आपको उन मूलभूत अंतरों को समझने की ज़रूरत है जिनकी वजह से लोग अलग अलग क्वाड्रेंट खोजने के लिए प्रेरित होते हैं। अगर तुम यह बात समझ लोगे तो तुम्हारा जीवन बहुत आसान हो जाएगा। जब शोफर अमीर डैडी की कार ले आया तो हमने हाथ मिलाकर एक दूसरे से विदा ली। तभी मैंने जल्दी से पूछा, अच्छा एक और बात, क्या मेरे डैडी बदल सकते हैं? बिल्कुल, अमीर डैडी ने कहा, कोई भी बदल सकता है, परंतु क्वाड्रेंट बदलना नौकरियाँ या व्यवसाय बदलने जैसा नहीं होता। क्वाड्रेंट बदलना अक्सर उस मूलभूत अंतर के परिवर्तन करना है जो यह बताता है कि आप कौन हैं, आप क्या सोचते हैं और आप दुनिया को किस तरीके से देखते हैं। यह परिवर्तन कुछ लोगों के लिए आसान होता है क्योंकि वे परिवर्तन का स्वागत करते हैं, जबकि बाकी लोगों के लिए यह मुश्किल होता है। क्वाड्रेंट बदलना अक्सर ज़िंदगी बदलने वाला अनुभव होता है। यह उतना ही गहरा परिवर्तन है जितना कि इल्ली कैटरपिलर के तितली बनने की सदियों पुरानी कहानी। ना सिर्फ आपको बदल देगा, बल्कि यह आपके दोस्तों को भी बदल देगा। हालाँकि आप अब भी अपने पुराने दोस्तों को से दोस्ती बनाए रख पाएंगे, परंतु इल्लियों के लिए वे काम करना बहुत मुश्किल होता है जो तितलियां करती हैं। यह परिवर्तन बहुत बड़ा होता है और इसलिए बहुत कम लोग इसे करने का विकल्प चुनते हैं। शोफर ने दरवाज़ा बंद किया और जब अमीर डैडी की कार आगे बढ़ी तो मैं वहीं खड़ा खड़ा अंतरों के बारे में सोचता रहा। आखिर अंतर क्या है? किसी के बारे में ज़्यादा कुछ जाने बिना मैं कैसे समझ सकता हूँ कि सामने वाला ई, एस, बी या आई क्वाड्रेंट में है? यह समझने का एक नया तरीका यह है कि उसके शब्दों को ध्यान से सुना जाए। मेरे अमीर डैडी की सबसे बड़ी योग्यताओं में से एक पढ़ना भी उनकी सबसे बड़ी योग्यता थी, परंतु वे यह भी मानते थे कि आपको किसी पुस्तक का मूल्यांकन उसके कवर से नहीं करना चाहिए। हेनरी फोर्ड की तरह ही अमीर डैडी भी बहुत ज़्यादा शिक्षित नहीं थे, परंतु दोनों ही जानते थे कि शिक्षित लोगों को नौकरी पर कैसे रखा जाए और उनसे काम कैसे करवाया जाए।
अमीर डैडी मुझे हमेशा बताते थे कि स्मार्ट लोगों को एकत्रित करना और उनसे टीम के रूप में काम करवाना उनकी मूलभूत योग्यताओं में से एक है। नौ वर्ष की उम्र से मेरे अमीर डैडी मुझे वो ये योग्यताएँ सिखाने लगे जो बी और आई क्वाड्रेंटों में सफल होने के लिए आवश्यक होती है। किसी व्यक्ति के भीतर जाकर उसके मूलभूत केंद्र में झांकना एक ऐसी ही योग्यता थी। अमीर डैडी कहा करते थे, जब मैं किसी व्यक्ति की बातें सुनता हूँ तो मैं उसकी आत्मा को देखने और महसूस करने की क्षमता रखता हूँ। नौ वर्ष की उम्र से ही मैं अपने अमीर डैडी के साथ बैठने लगा, जब वे लोगों को नौकरी पर रखते समय उनका इंटरव्यू लेते थे। यहाँ मैंने लोगों के शब्दों को सुनकर उनकी मूलभूत जीवन मूल्यों को पहचानने की प्रतिक्रिया की और वह तरीका सीखा जो मेरे अमीर डैडी के अनुसार उनकी आत्माओं से आते हैं।
शब्द उपकरण है। एक बार जब मेरे अमीर डैडी जान लेते थे कि जिस व्यक्ति का वे इंटरव्यू ले रहे थे, वे कम से कम उस समय मूलभूत रूप से किस क्वाड्रेंट का है, तो वह यह जान जाते थे कि वह दरअसल किन चीज़ों की तलाश कर रहा है। वे यह देखते थे कि उनके पास उसे देने के लिए क्या था। इसके बाद वे यह तय करते थे कि उससे बात करते समय वे किन शब्दों का प्रयोग करें। अमीर डैडी हमेशा कहा करते थे, शब्द शक्तिशाली उपकरण होते हैं। अमीर डैडी लगातार अपने पुत्र और मुझे यही बात याद दिलाते रहते थे, अगर तुम लोगों के लीडर बनना चाहते हो तो तुम्हें सही शब्दों का प्रयोग करना आना चाहिए और तुम इस कला में निपुण होने चाहिए। बी की आवश्यक योग्यताओं में से एक शब्दों का प्रयोग में भी निपुण होना है। इसका मतलब यह जानना है कि कौन से शब्द अलग अलग तरीके के लोगों पर किस तरीके से काम करते हैं। उन्होंने हमें प्रशिक्षित किया कि हम सावधानी से किसी व्यक्ति के शब्दों को चुनें। इससे हमें यह पता लग जाएगा कि हमें किन शब्दों का प्रयोग करना चाहिए और कब करना चाहिए, ताकि उस व्यक्ति के साथ सबसे प्रभावी ढंग से चर्चा हो सके। अमीर डैडी समझाते थे, एक शब्द एक तरीके के व्यक्ति को रोमांचित कर सकता है, जबकि वही शब्द दूसरे तरीके के व्यक्ति को पूरी तरीके से रोक सकता है। उदाहरण के लिए, जोखिम शब्द आई क्वाड्रेंट वाले व्यक्ति के लिए रोमांचक हो सकता है, जबकि यही शब्द ई क्वाड्रेंट वाले व्यक्ति के लिए मन में डर पैदा कर सकता है। अमीर डैडी जोर देकर कहते थे कि अच्छा लीडर बनने के लिए हमें पहले अच्छा श्रोता बनना पड़ेगा। अगर आप किसी व्यक्ति के शब्द नहीं सुनेंगे तो आप उसकी आत्मा की आवाज़ नहीं सुन पाएंगे, और अगर आप उसकी आत्मा की आवाज़ को नहीं सुन पाएंगे तो आप यह कभी नहीं जान पाएंगे कि आप किससे बात कर रहे हैं।
मूलभूत अंतर। शब्द सुनो, आत्माओं को महसूस करो। वे ऐसा इसलिए कहते थे क्योंकि शब्दों के चयन के पीछे व्यक्ति के मूलभूत जीवन मूल्य और अंतर होते हैं। नीचे कुछ काम और बातें दी गई हैं जो एक क्वाड्रेंट के लोगों को दूसरे क्वाड्रेंट के लोगों से अलग करती हैं। पहली, ई कर्मचारी। जब मैं सुरक्षा या सुविधाओं को शब्द सुनता हूँ तो मुझे इस बात का एहसास होने लगता है कि सामने वाला मूलभूत रूप से क्या हो सकता है। सुरक्षा एक ऐसा शब्द है जिसका प्रयोग अक्सर तभी किया जाता है जब मन में डर का भाव हो। जब कोई व्यक्ति डरा हुआ महसूस करता है, तभी वह आमतौर पर सुरक्षा की आवश्यकता जैसे वाक्यांश का प्रयोग करता है। ऐसी बातें मूलतः ई क्वाड्रेंट का व्यक्ति कहता है। जब बात पैसे या नौकरी की आती है तो बहुत से लोग डर के भाव से बुरी तरीके से आतंकित होते हैं, जो आर्थिक असुरक्षा से उत्पन्न होता है, इसलिए उन्हें सुरक्षा की आवश्यकता होती है। सुविधाओं का यह अर्थ है कि लोग अतिरिक्त पुरस्कारों को भी पसंद करते हैं जो साफ लिखे हों, कोई परिभाषित और निश्चित अतिरिक्त लाभ जैसे हेल्थ केयर या रिटायरमेंट प्लान। कुंजी यह है कि वे सुरक्षित महसूस करना चाहते हैं और लिखित सुरक्षा चाहते हैं। अनिश्चितता उन्हें सुखी नहीं बनाती, बल्कि निश्चितता बनाती है। उनकी आंतरिक भावना कहती है, मैं आपको यह दूंगा और आप बदले में मुझे यह देने का वादा करें। वे चाहते हैं कि उनके डर किसी हद तक निश्चितता से संतुष्ट हो जाएं। इसलिए जब रोजगार की बात आती है या कमाने की बात, उसकी मात्रा किसी ऐसे व्यक्ति या समूह द्वारा निर्धारित या निश्चित की जाए जो उनके बराबर कड़ी मेहनत नहीं कर सकता। अगर वे कड़ी मेहनत करते हैं तो उन्हें अच्छा भुगतान करें। वे यह बात भी समझते हैं कि वे अगर ज़्यादा मेहनत नहीं करते हैं तो वे ज़्यादा भुगतान पाने के योग्य नहीं हैं। जब बात पैसे की आती है तो वे बहुत ज़्यादा स्वतंत्र मानसिकता के होते हैं। डर का भाव। ई यानी कर्मचारी अक्सर धन न होने के डर पर प्रतिक्रिया करते हुए सुरक्षा खोजता है, जबकि एस की प्रतिक्रिया बिल्कुल अलग होती है। इस क्वाड्रेंट के लोग डर के कारण सुरक्षा नहीं चाहते हैं, बल्कि स्थिति का पूरा नियंत्रण अपने हाथ में लेना चाहते हैं और अपने काम को स्वतंत्रता से करना चाहते हैं। इसीलिए मैं एस समूह को खुद काम करने वाला कहता हूँ। जब डर और आर्थिक जोखिम की बात आती है तो वे बैल के सींग पकड़कर मुकाबला करना चाहते हैं। इस समूह में आपको अच्छी तरीके से शिक्षित प्रोफेशनल्स मिलेंगे जिन्होंने स्कूल कॉलेज में बरसों तक पढ़ाई की है, जैसे डॉक्टर, वकील और दंत चिकित्सक।
इस समूह में वे लोग भी आते हैं जिन्होंने पारंपरिक शिक्षा के अतिरिक्त अन्य शैक्षणिक मार्ग भी चुने हैं। इस समूह में कमीशन पर काम करने वाले सेल्समैन, उदाहरण के लिए रियल एस्टेट एजेंट और छोटे बिजनेस मालिक आते हैं, जैसे खैरची, दुकानदार, सफाई कर्मी, रेस्तरां चलाने वाले, परामर्शदाता, therapist, travel agency, car mechanic, plumber, carpenter, प्रवचन देने वाले, इलेक्ट्रीशियन, हेयर स्टाइलिस्ट और कलाकार। इस समूह का प्रिय गीत होगा, कोई भी मुझसे बेहतर काम नहीं कर सकता या मैंने इसे अपने तरीके से किया। Self-employed लोग प्राय प्रबल पूर्णतावादी होते हैं। वे अक्सर किसी काम को सर्वश्रेष्ठ ढंग से करना चाहते हैं। वे अपने मन में सोचते हैं कि कोई दूसरा काम को उनसे ज़्यादा अच्छी तरीके से नहीं कर सकता, इसीलिए वे किसी दूसरे पर भरोसा नहीं कर पाते। वह उनके मनपसंद काम को उनके तरीके से कर सकता है, उस तरीके से जिसे वे सही तरीका मानते हैं। कई मायनों में वे सच्चे शिल्पी होते हैं, जिनकी अपनी व्यक्तिगत शैली और काम करने के तरीके होते हैं और इसीलिए हम उनकी सेवाएं लेते हैं। अगर आप किसी ब्रेन सर्जन की सेवा लेते हैं तो आप यह चाहते हैं कि उसके पास बरसों का प्रशिक्षण और अनुभव हो, परंतु सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि वह पूर्णतावादी हो। यही दंत चिकित्सक, हेयर स्टाइलिस्ट, मार्केटिंग परामर्शदाता, प्लम्बर, इलेक्ट्रीशियन, भविष्यवक्ता, वकील या कंपनी के प्रशिक्षक के बारे में सही है। आप सर्वश्रेष्ठ व्यक्ति की सेवाएं ही लेना चाहते हैं। इस समूह के लोगों के लिए धन सबसे महत्वपूर्ण चीज़ नहीं है। उनके लिए अपनी स्वतंत्रता, चीज़ों को अपने तरीके से करने की आज़ादी, अपने क्षेत्र में उत्कृष्टता के लिए सम्मान पाना धन कमाने से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। उनसे काम करवाने का सर्वश्रेष्ठ तरीका यह होता है कि उन्हें काम सौंपते समय बता दें कि आप क्या करवाना चाहते हैं और फिर उस काम को करने के लिए उन्हें मुक्त छोड़ दें। उन्हें निगरानी की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ज़्यादा दखलंदाजी करेंगे तो वे काम छोड़कर चले जाएंगे और आपसे साफ कह देंगे कि आप किसी दूसरे से काम करवा लें। दरअसल पैसा उनके लिए पहले स्थान पर नहीं होता, उनकी स्वतंत्रता होती है। इसी समूह को अपना काम करवाने के लिए दूसरे लोगों को नौकरी पर रखने के लिए बहुत मुश्किल होती है, क्योंकि उनके हिसाब से कोई भी उनके जितना श्रेष्ठ नहीं होता। इसी वजह से यह समूह अक्सर कहता है, इन दिनों अच्छे सहायक मिलना मुश्किल है, को खुद क्यों करें।
जब आप उसे करवाने के लिए किसी को नौकरी पर रख सकते हैं और वह उसे आपसे बेहतर तरीके से कर सकता है। हेनरी फोर्ड इसी सांचे में फिट होते हैं। यह कहानी लोकप्रिय है कि कुछ तथाकथित बुद्धिजीवी एक बार फोर्ड को अज्ञानी साबित करने के लिए आए। उन्होंने दावा किया कि फोर्ड में ज्ञान का अभाव है। इस पर फोर्ड ने उन्हें अपने ऑफिस में बुलवाया और कोई भी सवाल पूछने की चुनौती दी। इस पर वे अमेरिका के सबसे शक्तिशाली उद्योगपति के चारों तरफ बैठे और सवाल की बौछार करने लगे। फोर्ड ने उनके सारे सवाल सुने। उसके बाद फोर्ड ने अपनी मेज पर रखे फ़ोन घुमाए और अपने कुछ प्रतिभाशाली सहयोगियों को बुलाया। फोर्ड ने उनसे बुद्धिजीवियों को सवाल को जवाब देने के लिए कहा, जो उन्होंने तत्काल दे दिए। अंत में फोर्ड ने उन बुद्धिजीवियों से कहा कि वे ऐसे सवालों का जवाब देने के लिए कॉलेज में शिक्षित स्मार्ट लोगों की नौकरी पर रखना बेहतर समझते हैं, ताकि उनका दिमाग अधिक महत्वपूर्ण काम करने के लिए खाली रहे, जैसे सोचने के लिए। फोर्ड ने कहा था, सोचना दुनिया का सबसे मुश्किल काम है, इसीलिए बहुत कम लोग यह काम करते हैं। लीडरशिप लोगों के सर्वश्रेष्ठ रूप को सामने लाना है। मेरे अमीर डैडी के आदर्श हेनरी फोर्ड थे। वे मुझे फोर्ड और स्टैंडर्ड ऑयल के संस्थापक जॉन डी रॉकफेलर जैसे लोगों के बारे में लिखी पुस्तकें पढ़वाते थे। अमीर डैडी लगातार अपने बेटे और मुझे लीडरशिप तथा बिजनेस की तकनीकी योग्यताएं सीखने के लिए प्रोत्साहित करते थे। पीछे मुड़कर देखते समय मैं अब समझता हूँ कि वे बहुत से लोगों को एक या दूसरी योग्यताएं हो सकती हैं, परंतु सफल बी बनने के लिए आपको दरअसल दोनों ही योग्यताओं की ज़रूरत होती है। आप मुझे यह एहसास भी होता है कि दोनों ही योग्यताएं सीखी जा सकती हैं, बिजनेस और लीडरशिप विज्ञान भी और कला भी। मेरे लिए दोनों ही जीवन पर चलने वाला अध्ययन है। जब मैं बच्चा था तो मेरे अमीर डैडी ने मुझे बच्चों की एक पुस्तक दी, जिसका शीर्षक था स्टोन सूप। इसे मार्शिया ब्राउन ने उन्नीस में लिखा था और यह आज भी प्रमुख बुक स्टोर्स पर उपलब्ध है। उन्होंने मुझे यह पुस्तक इसलिए पढ़वाई ताकि बिजनेस लीडर के रूप में मेरा प्रशिक्षण शुरू हो सके। अमीर डैडी कहते थे, लीडरशिप लोगों के सर्वश्रेष्ठ स्वरूप को बाहर निकालने की योग्यता है।
इसीलिए उन्होंने अपने बेटे और मुझे बिजनेस में सफल होने के लिए आवश्यक तकनीकी योग्यताओं का प्रशिक्षण दिया, जैसे फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ना, marketing, sales, accounting, management, production और सौदेबाजी। और उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि हम दोनों ही लोगों के साथ काम करना और उनका नेतृत्व करना सीखें। अमीर डैडी हमेशा कहते थे, बिजनेस की तकनीकी योग्यताएं आसान हैं, मुश्किल हिस्सा लोगों के साथ काम करना है। पुरानी चीज़ों को याद रखने के लिए मैं आज भी स्टोन सूप पढ़ता हूँ, क्योंकि व्यक्तिगत रूप से मुझमें लीडर के बजाय तानाशाह होने की प्रवृत्ति है, खासकर तब जब चीज़ें मेरे हिसाब से ना हो रही हों। उद्यमिता विकास, एंटरप्रेन्योरियल डेवलपमेंट। मैं अक्सर यह शब्द सुनता हूँ, मैं अपना खुद का बिजनेस शुरू करने जा रहा हूँ। बहुत से लोग यह मानते हैं कि आर्थिक सुरक्षा और सुख का रास्ता अपने खुद का काम करना है या कोई ऐसा नया प्रोडक्ट बनाना है जो किसी और ने ना बनाया हो। परंतु ऐसा करने के बजाय यह करते हैं और यही उलझे रह जाते हैं। फिर बहुत से यह करने की कोशिश करते हैं, परंतु उन कोशिश करने वालों में से बहुत कम लोग ही सचमुच में ऐसा करने में सफल होते हैं। क्यों? क्योंकि हर क्वाड्रेंट में सफल होने के लिए आवश्यक तकनीकी और मानवीय योग्यताएं अक्सर अलग-अलग होती हैं। आपको किसी क्वाड्रेंट में सच्ची सफलता पाने के लिए उसकी आवश्यक योग्यताओं और मानसिकताओं को सीखना पड़ता है। इस टाइप के बिजनेस और बी टाइप के बिजनेस में अंतर है। जो लोग सच्चे बी होते हैं वे अपने बिजनेस को एक साल या इससे भी ज़्यादा समय तक छोड़कर जा सकते हैं। हो सकता है कि जब वे लौटें तो उनका बिजनेस पहले से ज़्यादा लाभदायक और बेहतर स्थिति में हो, परंतु सच्चे एस टाइप के बिजनेस में अगर एस का साल या इससे ज़्यादा समय के लिए कहीं चला जाए तो इस बात की संभावना है कि वापस लौटने तक उसके पास बिजनेस ही नहीं बचेगा। इनमें क्या अंतर है? आसान शब्दों में एस काम का स्वामी होता है, जबकि बी सिस्टम का स्वामी होता है। अपने सिस्टम को चलाने के लिए बी योग्य व्यक्तियों को नौकरी पर रखता है। दूसरे तरीके से कहा जाए तो बहुत कम ही मामलों में एस खुद ही सिस्टम में होता है, इसीलिए वह अपना काम छोड़कर नहीं जा सकता।
दंत चिकित्सक का उदाहरण लें। एक दंत चिकित्सक कॉलेज में कई साल तक पढ़ता है ताकि वह एक आत्मनिर्भर सिस्टम बना सके और उसे सीख सके। आपको दांत में दर्द होता है, आप दंत चिकित्सक के पास जाते हैं, वे आपके दांत का दर्द ठीक कर देता है, आप उसकी फीस देते हैं और घर आ जाते हैं। आप खुश होकर अपने सभी दोस्तों का उस योग्य दंत चिकित्सक के बारे में बताते हैं। बहुत से मामलों में दंत चिकित्सक पूरा काम खुद ही कर सकता है। समस्या यह है कि जब दंत चिकित्सक की छुट्टियां मनाने के लिए बाहर घूमने जाता है तो उसकी आमदनी भी उसके साथ ही बाहर घूमने चली जाती है। बी बिजनेस मालिक हमेशा के लिए छुट्टियां मनाने बाहर घूमने जा सकता है, क्योंकि वह काम का नहीं बल्कि पूरे सिस्टम का स्वामी होता है। अगर बी छुट्टियां मनाने के लिए बाहर चला जाए तो पैसा आना बंद नहीं होगा। बी के रूप में सफल होने के लिए दो चीज़ों की ज़रूरत होती है। पहला, सिस्टम का नियंत्रण या स्वामित्व, और दूसरा, लोगों का नेतृत्व करने की योग्यता। एस को अगर बी बनना है तो उसे अपनी मूल प्रकृति को बदलना होगा और सिस्टम के बारे में अपनी जानकारी को भी। बहुत से लोग यह नहीं कर पाते या वे अक्सर सिस्टम से गहराई से जुड़ जाते हैं। क्या आप मैकडोनल्ड से ज़्यादा अच्छा हैमबर्गर बना सकते हैं? बहुत से लोग मुझसे सलाह मांगते हैं कि नई कंपनी कैसे शुरू की जाए, या वे मुझसे पूछते हैं कि किसी नए प्रोडक्ट या विचार के लिए धन कैसे जुटाया जाए। मैं आमतौर पर 10 मिनट तक सुनता हूँ। इतने समय में मैं समझ जाता हूँ कि उनका फोकस कहाँ है, प्रोडक्ट पर या फिर बिजनेस या सिस्टम पर। उन 10 विकसित होने के लिए तैयार व्यक्ति को चोट पहुँचा सकता हूँ। हैमबर्गर और बिजनेस। क्योंकि मुझे नम्र रहना है, इसीलिए मैं अक्सर अपनी बात को स्पष्ट करने के लिए मैकडोनल्ड्स हैमबर्गर के उदाहरण का प्रयोग करता हूँ। उनकी बात सुनने के लिए बाद में धीमे से पूछता हूँ, क्या आप मैकडोनल्ड से ज़्यादा अच्छा हैमबर्गर बना सकते हैं? अब तक मैंने नए विचार या प्रोडक्ट वाले जितने लोगों से बातचीत की है, उन सभी ने कहा है कि हाँ, वे सब मैकडोनल्ड से अच्छा हैमबर्गर बना सकते हैं। इस मोड़ पर मैं उनसे अगला सवाल यह पूछता हूँ, क्या आप मैकडोनल्ड से अच्छा बिजनेस सिस्टम बना सकते हैं? कुछ लोग तत्काल अंतर समझ जाते हैं और कुछ नहीं समझ पाते। मैं उन्हें समझाता हूँ कि अंतर यह है कि आप क्वाड्रेंट के बाएं हिस्से यानी बेहतर बर्गर बनाने का विचार पर केंद्रित हैं या फिर क्वाड्रेंट के दाएं हिस्से यानी बिजनेस सिस्टम पर।
मैं यह बताने का सर्वश्रेष्ठ प्रयास करता हूँ कि बहुत से उद्यमी अत्यधिक अमीर मल्टीनेशनल कंपनियों से बेहतर प्रोडक्ट्स या सेवाएँ दे रहे हैं। ठीक उसी तरह जिस तरह अरबों लोग मैकडोनल्ड्स से बेहतर हैमबर्गर बना सकते हैं, परंतु सिर्फ मैकडोनल्ड्स के पास ऐसा सिस्टम है जो अरबों हैमबर्गर बेच सकता है। दूसरे हिस्से को देखें। अगर आप दूसरे हिस्से को देखने लगते हैं तो मैं उन्हें यह सुझाव देता हूँ कि वे मैकडोनल्ड्स जाएं, एक बर्गर खरीदें और फिर बैठकर उस सिस्टम को देखें जो उस बर्गर को बेचता है, उन ट्रकों को देखें जो कच्चे बर्गर लाते हैं, उस रेंचर को जो बीफ उत्पन्न करता है, उस खरीदार को जो बीफ बेचता है और टीवी विज्ञापनों को जिनमें रोनाल्ड मैकडोनाल्ड नजर आते हैं। युवा अनुभवहीन लोगों के प्रशिक्षण को देखें जो हमेशा एक से शब्द कहते हैं, हेलो मैकडोनल्ड्स में आपका स्वागत है। इसके साथ ही फ्रेंचाइजी की सजावट को देखें, क्षेत्रीय ऑफिसों को देखें, बन बनाने वाली बेकरियों को देखें और लाखों पाउंड फ्रेंच फ्राइज़ को देखें जिनका पूरी दुनिया में एक सा स्वाद होता है। फिर उन स्टॉक ब्रोकर्स को देखें जो वॉल स्ट्रीट पर मैकडोनल्ड्स के लिए धन जुटाते हैं। अगर वो लोग पूरी तस्वीर देखने लगें तो उनके पास quadrant के बी या आई वाले हिस्से में आगे बढ़ने का अवसर होगा। सच तो यह है कि नए विचार असीमित हैं। अरबों लोगों के दिमाग में नई सेवाएं या प्रोडक्ट देने के लिए विचार भरे पड़े हैं, परंतु बहुत कम लोग जानते हैं कि बहुत अच्छा बिजनेस सिस्टम कैसे बनाया जाता है। माइक्रोसॉफ्ट के बिल गेट्स ने कोई बहुत बढ़िया प्रोडक्ट ईजाद नहीं किया था। उन्होंने किसी दूसरे का प्रोडक्ट बनाया था, प्रोडक्ट खरीदा और उसके चारों तरफ एक सशक्त वैश्विक सिस्टम बना दिया। चौथा आई निदेशक। निवेशक पैसे से पैसा कमाते हैं। उन्हें काम करने की जरूरत नहीं होती क्योंकि उनका पैसा उनके लिए काम करता है। आई quadrant अमीरों के खेलने का मैदान है। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि लोग अपना पैसा किस quadrant से कमाते हैं। अगर वे अमीर बनना चाहते हैं तो वे अंततः आई quadrant में आना ही पड़ेगा। आई quadrant में ही धन दौलत की धन दौलत में बदलता है। Cashflow quadrant. यह Cashflow Quadrant है। quadrant का अंतर quadrant का अंतर सिर्फ यह बताता है कि आमदनी कहाँ से होती है। ई कर्मचारी, S self-employed, B business मालिक या आई निवेशक के रूप में। ये अंतर नीचे सारांश में दिए हैं।
OPT और OPM हम में से ज़्यादातर ने सुना है कि अमीरी और प्रचुर दौलत के रहस्य हैं OPT दूसरे लोगों का समय अदर पीपल्स टाइम OPM दूसरे लोगों का धन अदर पीपल्स मनी OPT और OPM quadrant के दाएँ हिस्सों में पाए जाते हैं। ज़्यादातर मामलों में क्वाड्रेंट के बाएँ हिस्से में काम करने वाले लोग ओपी दूसरे लोग होते हैं, जिनके समय और धन का प्रयोग किया जाता है। एस टाइप के बिजनेस बनाने के बजाय किम और मैंने बी टाइप का बिजनेस बनाने का निर्णय लिया। इसके कई कारण थे। उनमें से एक प्रमुख कारण यह था कि हम दूसरे लोगों का समय का प्रयोग करने के दीर्घकालीन लाभ को पहचानते थे। सफल एस बनने का एक यह नुकसान है कि सफलता मिलने के बाद ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। दूसरे शब्दों में, अच्छे काम का परिणाम यह होता है कि आप ज़्यादा कड़ी मेहनत करते हैं और ज़्यादा घंटे काम करते हैं। बी टाइप के बिजनेस में सफलता मिलने का परिणाम यह होता है कि सिस्टम का विस्तार होता है और अधिक लोगों को नौकरी पर रखा जाता है। दूसरे शब्दों में, आप कम समय तक काम करते हैं, ज़्यादा कमाई करते हैं और अधिक खाली खाली समय का आनंद लेते हैं। इस पुस्तक का बाकी हिस्सा उन योग्यताओं और मानसिकता का वर्णन करता है जो क्वाड्रेंट के दाएँ हिस्से के लिए आवश्यक हैं। मेरा अनुभव है कि दाएँ हिस्से में सफल होने के लिए एक अलग मानसिकता और अलग तकनीकी योग्यताओं की ज़रूरत होती है। अगर लोग लचीले हों और अपनी मानसिकता में परिवर्तन कर सकते हों तो मैं सोचता हूँ कि अधिक आर्थिक सुरक्षा या स्वतंत्रता हासिल करने की प्रक्रिया उन्हें आसान लगेगी। दूसरे लोगों के लिए यह प्रक्रिया बड़ी कठिन हो सकती है। उनकी आमदनी इस तरीके से दिखती है। ई तीस परसेंट, बी ज़ीरो, एस ज़ीरो और आई सत्तर परसेंट। गरीबों और मध्य वर्गीय लोगों की लगभग अस्सी प्रतिशत आमदनी ई या एस क्वाड्रेंट की तनख्वाह से होती है और बीस प्रतिशत की कम से कम निवेशों या आई क्वाड्रेंट से। ई ग्रेटर देन अस्सी percent, B zero, S zero, I greater than बीस परसेंट। अमीर और बहुत अमीर बनने के बीच का अंतर पहले अध्याय में मैंने लिखा था कि मेरी पत्नी और मैं उन्नीस सौ उनासी तक मिलियनेयर बन चुके थे, परंतु उन्नीस सौ चौरासी में जाकर हम आर्थिक रूप से स्वतंत्र हुए। अमीर और बहुत अमीर होने में अंतर होता है। उन्नीस सौ उनासी तक हमारा बिजनेस हमारे लिए बहुत सा धन कमा रहा था। हमें कम काम करने के बावजूद बहुत कमा रहे थे, क्योंकि बिजनेस सिस्टम हमारे लिए शारीरिक श्रम से बिना बढ़ रहा था।
जिसे अधिकांश लोग आर्थिक सफलता मानते हैं। हम उसे हासिल कर चुके थे, परंतु हमें अब भी अपने बिजनेस से हो रहे कैश फ्लो का ऐसी संपत्ति में बदलने की ज़रूरत थी जो हमें अतिरिक्त कैश फ्लो दे सके। हमारा बिजनेस सफल हो चुका था और अब समय आ गया था कि हम अपनी संपत्तियों को इस हद तक बढ़ा लें ताकि उनसे मिलने वाला कैश फ्लो हमारे जीवनयापन के खर्च से अधिक हो जाए। हमारा रेखा चित्र इस तरीके से दिखता था। उन्नीस सौ चौरासी में हमारी संपत्तियों से आने वाला निष्क्रिय आमदनी हमारे खर्च से अधिक हो गई। तब हम बहुत अमीर बन गए। दरअसल हमारा बिजनेस भी एक संपत्ति था क्योंकि यह आमदनी देता था और हमारे शारीरिक श्रम के बिना काम करता था। बहुत अमीर बनने के लिए हम यह सुनिश्चित करना चाहते थे कि हमारे पास रियल एस्टेट और स्टॉक्स जैसी मूर्त संपत्तियाँ हों जो हमारे खर्च से अधिक निष्क्रिय आमदनी प्रदान करें, ताकि हम सचमुच कह सकें कि हम बहुत अमीर हैं। जब हमारे संपत्ति वाले कॉलम में हो रही आमदनी बिजनेस से आ रही आमदनी से ज़्यादा हो गई तो हमने अपने पार्टनर को अपना बिजनेस बेच दिया। अब हम बहुत अमीर बन गए थे। दौलत की परिभाषा। दौलत की परिभाषा यह है, उन दिनों की संख्या जिनमें आप शारीरिक श्रम ना करें या आपके परिवार जब भी वे थोड़ा ज़्यादा पैसा कमा लेते हैं तो हर बार वे खरीदारी करने चले जाते हैं। वे अक्सर ज़्यादा बड़ा मकान या नई कार खरीद लेते हैं, जिसका परिणाम दीर्घकालीन कर्ज और ज़्यादा कड़ी मेहनत होता है। संपत्ति वाले कॉलम में जाने के लिए कुछ बचता ही नहीं है। धन इतनी तेज़ी से बाहर जाता है जैसे उन्होंने आर्थिक जुलाब ले लिया हो। लाल लकीर वाली आर्थिक स्थिति। इंजन को लाल लकीर पर रखने के बारे में कार्यों की दुनिया में एक कहावत प्रचलित है। लाल लकीर का अर्थ यह है कि इंजन का आरपीएम लाल लकीर यानी अधिकतम गति पर है, जहां इंजन बिना फटे चल सकता है। व्यक्तिगत संपत्ति के क्षेत्र में ऐसे बहुत से लोग हैं, अमीर भी और गरीब भी, जो लगातार वित्तीय लाल लकीर के करीब काम करते हैं। वे जितनी तेज़ी से धन कमाते हैं, उतनी ही तेज़ी से खर्च कर देते हैं। आपकी कार के इंजन को लाल लकीर के पास चलाने में दिक्कत यह है कि इससे इंजन की उम्र कम हो जाती है। यही आपकी संपत्ति को लाल लकीर के पास चलाने के बारे में भी सही है। मेरे कुछ डॉक्टर मित्र कहते हैं कि वर्तमान युग की सबसे प्रमुख समस्या तनाव है।
जो कड़ी मेहनत करने और पर्याप्त धन ना होने के कारण उत्पन्न होता है। एक डॉक्टर का तो यह कहना है कि स्वास्थ्य संबंधी गड़बड़ियों का सबसे बड़ा कारण है पर्स का कैंसर। पैसा पैसे को खींचता है, चाहे लोग कितना ही ज़्यादा पैसा कमाते हों, अंततः उन्हें अपना कुछ धन आई क्वाड्रेंट यानी investor के क्वाड्रेंट में रखना ही होगा। पैसा पैसे को ही खींचता है, या यह विचार कि आपका पैसा पैसे के लिए काम करता है ताकि आपको काम ना करना पड़े। बहरहाल, यह जानना महत्वपूर्ण है कि निवेश करने के कई अन्य प्रकार हैं। निवेश के अन्य प्रकार। लोग अपनी शिक्षा में निवेश करते हैं। पारंपरिक शिक्षा महत्वपूर्ण है क्योंकि शिक्षा जितनी बेहतर होगी, पैसा कमाने के आपके अवसर भी उतने ही बेहतर होंगे। अगर आप कॉलेज में चार साल खर्च कर सकते हैं तो आप अपनी आमदनी कमाने की क्षमता चौबीस हज़ार डॉलर से पचास हज़ार डॉलर प्रति वर्ष या इससे भी अधिक तक बढ़ा सकते हैं। अगर हम यह मान लें कि औसत व्यक्ति सक्रिय रूप से काम करने में 40 साल या इससे अधिक समय बिताता है तो चार साल की कॉलेज की शिक्षा या इससे ऊँची शिक्षा उसके लिए बेहतरीन निवेश है। वफादारी और कड़ी मेहनत निवेश के एक अन्य प्रकार हैं, जैसे कंपनी या सरकार का आजीवन कर्मचारी। इसके बदले में अनुबंध के अनुसार व्यक्ति को आजीवन पेंशन का उपहार मिलता है। यह निवेश का ऐसा प्रकार है जो औद्योगिक युग में लोकप्रिय था, परंतु सूचना युग में आने के बाद अब यह पुराना पड़ चुका है। बहुत से लोग बड़े परिवारों में निवेश करते हैं और बदले में उनके बच्चे बुढ़ापों में उनकी देखभाल करते हैं। इस प्रकार का निवेश अतीत में आम था। बहरहाल, आर्थिक सीमाओं के कारण परिवारों के लिए अपने माता-पिता के जीवन और दवा के खर्चों को झेलना आजकल दिनों दिन मुश्किल होता जा रहा है। एक अन्य प्रकार का निवेश है सरकारी रिटायरमेंट योजनाएँ, जैसे अमेरिका में सामाजिक सुरक्षा और मेडिकेयर। ये योजनाएँ अक्सर कानूनी रूप से बाध्यकारी होती हैं और इनके लिए अक्सर तनख्वाह में से कटौती कर ली जाती है। परंतु हो सकता है कि जनसंख्या और जीवन के खर्च में हुई भारी परिवर्तन के कारण यह योजनाएँ अपने कुछ फायदे को ना निभा पाएँ। रिटायरमेंट का एक और स्वतंत्र निवेश वाहन व्यक्तिगत रिटायरमेंट योजना है। अक्सर संघीय सरकार इस तरह की योजनाओं में शामिल होने के लिए नियोक्ता और कर्मचारी दोनों को टैक्स में छूट देती है। अमेरिका में 401 रिटायरमेंट योजना लोकप्रिय है, जिसे ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों में सुपर एन्युएशन प्लान कहा जाता है।
निवेशों से प्राप्त आमदनी। हालाँकि उपयुक्त सभी निवेश के ही प्रकार हैं, परंतु आई क्वाड्रेंट उन निवेशों पर ध्यान केंद्रित करता है जो आपके सक्रिय वर्षों के दौरान नियमित रूप से आय प्रदान करते हों। इसलिए आई क्वाड्रेंट का व्यक्ति बनने के लिए आप उन्हीं मानदंडों का प्रयोग करें जो बाकी सभी क्वाड्रेंटों में प्रयुक्त होते हैं। क्या आप अपनी वर्तमान आमदनी आई क्वाड्रेंट से प्राप्त करते हैं? दूसरे शब्दों में, क्या आपका धन आपके लिए काम कर रहा है और आपको वर्तमान में आमदनी दे रहा है? ज़्यादातर लोग अपने रिटायरमेंट अकाउंट में धन बचाते हैं, जबकि कुछ लोग निवेश के द्वारा अपने धन को सक्रिय प्रयोग करके अधिक आमदनी कमाते हैं। इन दोनों तरह के लोगों में अंतर होता है। क्या स्टॉक ब्रोकर निवेशक है? अगर निवेश की परिभाषा पर गौर किया जाए तो कुछ निवेश सलाहकार भी अपनी आमदनी आई क्वाड्रेंट से नहीं कमाते हैं। उदाहरण के लिए, ज़्यादातर stock broker, real estate agent, वित्तीय सलाहकार, बैंकर्स और अकाउंटेंट्स मुख्यतः ई या एस होते हैं। दूसरे शब्दों में, उनकी आमदनी उनके व्यावसायिक कार्य से आती है। यह जरूरी नहीं है कि उनकी आमदनी उनके स्वामित्व की संपत्तियों से आती हो। मेरे कुछ दोस्त स्टॉक ब्रोकर्स हैं और ट्रेडर्स भी हैं। वे कम कीमत पर शेयर खरीदते हैं और उन्हें अधिक दाम पर बेचने का उम्मीद करते हैं। दरअसल उनका व्यवसाय ट्रेडिंग है, बहुत हद तक किसी किराने की दुकान के मालिक की तरह जो थोक में सामान खरीदता है और खैरची में बेचता है। इन लोगों को धन कमाने के लिए शारीरिक रूप से कुछ श्रम करना पड़ता है, इसलिए वे आई क्वाड्रेंट के बजाय एस क्वाड्रेंट में अधिक उपयुक्त होंगे। क्या ये सब लोग निवेशक बन सकते हैं? जवाब है ही, परंतु यह अंतर जानना महत्वपूर्ण है कि जो व्यक्ति कमीशन पर या प्रति घंटे सलाह बेचकर धन कमाता है, तनख्वाह के लिए सलाह देता है या कम कीमत पर खरीदकर अधिक कीमत पर बेचने की कोशिश करता है, उसमें और उस व्यक्ति में अंतर होता है जो अच्छे निवेशों को भांपकर और उन्हें तैयार कर कर अपना धन कमाता है। आपके सलाहकार कितने अच्छे हैं, यह पता लगाने का एक तरीका यह है कि उनसे पूछें कि उनकी कितनी प्रतिशत आमदनी कमीशन या फीस से होती है। इसके बाद उनसे यह पूछें कि उनकी निष्क्रिय आमदनी कितनी प्रतिशत है, यानी उन्हें निवेशों या उनके स्वामित्व के दूसरे बिजनेसों से कितनी आमदनी होती है। मेरे कुछ एसपीए मित्र हैं जो ग्राहकों के नाम के लिए बिना मुझे बताते हैं कि कई प्रोफेशनल निवेश सलाहकारों की निवेशों से आमदनी ना के बराबर होती है। दूसरे शब्दों में, जो वे दूसरों को सिखाते हैं उसे वे खुद नहीं करते हैं। आई क्वाड्रेंट से आमदनी के लाभ।
इस तरह आई क्वाड्रेंट से आमदनी कमाने वाले लोगों की मूलभूत पहचान यह है कि वे अपने पैसे से अधिक पैसा कमाने पर ध्यान केंद्रित करें। अगर वे यह काम अच्छी तरीके से करते हैं तो उनका पैसा उनके और उनके परिवार के लिए सदियों तक काम कर सकता है। यह जानने का स्पष्ट लाभ है कि पैसे से पैसा कैसे कमाया जा सकता है। एक लाभ तो यह है कि इसके बाद हर रोज़ सुबह उठकर काम पर जाने की ज़रूरत नहीं होती। इसके अलावा कई टैक्स लाभ भी हैं जो उन लोगों को नहीं मिलते जिन्हें अपने धन के लिए काम करना पड़ता है। अमीरों के और अमीर बनने का एक कारण यह है कि कई बार तो करोड़ों रुपए कमाने के बावजूद उस धन पर उन्हें कानूनी रूप से कोई टैक्स नहीं देना पड़ता। ऐसा इसलिए है क्योंकि वे अपना धन आय के कॉलम में नहीं, बल्कि संपत्ति के कॉलम से कमाते हैं। वे कर्मचारी के रूप में नहीं, बल्कि निवेशक के रूप में धन कमाते हैं। जो लोग धन के लिए काम करते हैं, उन पर ना सिर्फ अक्सर ज़्यादा ऊंची दरों से टैक्स लगता है, बल्कि टैक्स उनके वेतन से ही काट दिया जाता है और वे अपनी आमदनी के उस हिस्से को भी कभी नहीं देख पाते हैं। अधिक लोग निवेशक क्यों नहीं हैं? आई क्वाड्रेंट कम काम करने, अधिक धन कमाने और कम टैक्स चुकाने वाले लोगों का क्वाड्रेंट है। मैं दोबारा रिपीट करना चाहता हूँ, आई क्वाड्रेंट कम काम करने, अधिक धन कमाने और कम टैक्स चुकाने वाले लोगों का क्वाड्रेंट है। तो फिर अधिक लोग निवेशक क्यों नहीं हैं? उसी वजह से जिस वजह से ज़्यादातर लोग अपना खुद का बिजनेस शुरू नहीं करते हैं। इसका सारांश एक ही शब्द में दिया जा सकता है, जोखिम। वे सीखना नहीं चाहते। इन लोगों के लिए महत्वपूर्ण बात यह है कि वे अपना आर्थिक सलाहकार सावधानी से चुनें। आने वाले अध्याय में यह पुस्तक निवेशकों के सात स्तरों का विस्तार से वर्णन करेगी, जो इस विषय पर अधिक प्रकाश डालेंगे। जोखिम लगभग शून्य हो सकता है। निवेशों के बारे में अच्छी खबर यह है कि जोखिम को काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है, यहाँ तक कि ख़त्म भी किया जा सकता है, और इसके बावजूद आपको अपने धन पर काफ़ी धन मिलता है, बशर्ते आप खेल को खेलना जानते हो। सच्चे निवेशक को यह शब्द कहते सुनता जाएगा। सच्चे निवेशक को यह शब्द कहते सुना जाएगा, कितनी जल्दी मुझे अपना धन वापस मिलेगा। मूलधन वापस मिल जाने के बाद मुझे बाकी ज़िंदगी में अपने निवेश से कितनी आमदनी होती रहेगी। सच्चा निवेशक हमेशा यह जानना चाहता है कि उसे अपना मूलधन कितनी जल्दी वापस मिलेगा। जिन लोगों का रिटायरमेंट अकाउंट होता है, उन्हें यह जानने के लिए बरसों इंतजार करना पड़ता है कि उन्हें उनका धन कभी वापस मिलेगा भी या नहीं।
यह प्रोफेशनल निवेशक और रिटायरमेंट के लिए पैसे अलग रखने वाले व्यक्तियों में सबसे बड़ा अंतर है। पैसा गंवाने का डर अधिकांश लोगों को सुरक्षा खोजने के लिए प्रेरित करता है। बहरहाल, आई क्वाड्रेंट उतना जोखिम भरा नहीं है जितना अधिकांश लोग सोचते हैं। आई क्वाड्रेंट भी अन्य क्वाड्रेंटों की ही तरह होता है। इसकी अपनी योग्यताएँ और मानसिकताएँ होती हैं। आई क्वाड्रेंट में सफल होने की योग्यताएँ सीखी जा सकती हैं, बशर्ते आप उन्हें सीखने में कुछ समय लगाने के लिए इच्छुक हों। एक नया युग शुरू होता है। उन्नीस सौ उनासी में बर्लिन की दीवार पर गिर गई। दुनिया के इतिहास में यह सबसे महत्वपूर्ण घटनाओं में से एक थी। यह साम्यवाद और असफलता के सूचक थी, परंतु मेरे विचार से इससे भी अधिक महत्वपूर्ण थी। यह घटना औद्योगिक युग की आधिकारिक समाप्ति और सूचना युग की शुरुआत का संकेत थी। औद्योगिक युग की पेंशन योजनाएँ और सूचना युग की पेंशन योजनाओं के बीच का अंतर। 1490 में कोलंबस की समुद्री यात्रा लगभग औद्योगिक युग के शुरुआत में आसपास हुई। उन्नीस सौ उनासी में बर्लिन की दीवार का ढहना एक ऐसी घटना थी जिसने उस युग के अंत का संकेत दिया। ऐसा लगता है कि आधुनिक इतिहास में हर 500 साल बाद महान आमूलचल परिवर्तन घटित होते हैं। हम इस समय एक ऐसे ही दौर में हैं। यह परिवर्तन करोड़ों लोगों की आर्थिक सुरक्षा को पहले ही खतरे में डाल चुका है। हालाँकि उनमें से अधिकांश लोग अब भी उस परिवर्तन के आर्थिक प्रभाव के बारे में नहीं जानते और उनमें से कई उसे नहीं झेल सकते। यह परिवर्तन औद्योगिक युग के पेंशन योजना और सूचना युग के पेंशन योजना के बीच का अंतर है। जब मैं बच्चा था तो मेरे अमीर डैडी मुझे प्रोत्साहित करते थे कि मैं अपने धन का जोखिम लूँ और निवेश करना सीखूं। वे हमेशा कहा करते थे, अगर तुम अमीर बनना चाहते हो तो तुम्हें यह सीखने की ज़रूरत है कि जोखिम कैसे लिया जाए। निवेशक बनना सीखो। घर पर मैंने अपने शिक्षित डैडी को अपने अमीर डैडी के सुझाव के बारे में बताया कि हमें निवेश करना है और जोखिम निकलकर सूचना युग की पेंशन योजनाओं यानी सुनिश्चित योगदान वाली पेंशन योजनाओं पर आते हैं। तो इसका परिणाम यह होता है कि व्यक्ति के रूप में अब आप खुद के लिए आर्थिक रूप से पूरी तरीके से जिम्मेदार हो जाते हो। बहुत कम लोगों ने इस परिवर्तन पर गौर किया होगा।
औद्योगिक युग की पेंशन योजना। औद्योगिक युग की सुनिश्चित लाभ की पेंशन योजना का मतलब यह था कि कंपनी आपको यानी कर्मचारी गारंटी देती थी कि जब आप जिंदा रहेंगे तब तक आपको एक निश्चित धनराशि मिलती रहेगी। लोग इसलिए सुरक्षित महसूस करते थे क्योंकि ये योजनाएं स्थायी आमदनी प्रदान करती थी। सूचना युग की पेंशन योजना। किसी न किसी ने इस सौदे को बदल दिया और अचानक कंपनियों ने रिटायर होने के बाद आर्थिक सुरक्षा की गारंटी देना बंद कर दिया। इसके बजाय कंपनियां सुनिश्चित योगदान वाली रिटायरमेंट योजनाएं लागू करने लगी। सुनिश्चित योगदान का अर्थ यह है कि आपको सिर्फ वही वापस मिलेगा जो आपने और आपकी कंपनी ने आपके रिटायर होने से पहले जमा किया था। दूसरे शब्दों में, आपकी पेंशन सिर्फ आपके योगदान से तय होती है। अगर आपने और आपकी कंपनी ने इसमें कोई पैसा नहीं डाला है तो आपको रिटायरमेंट के बाद कोई पैसा नहीं मिलेगा। अच्छी खबर यह है कि सूचना युग में आयु बढ़ जाएगी। बुरी खबर यह है कि आप तो जिंदा रहेंगे, परंतु आपकी पेंशन मर जाएगी। जोखिम भरी पेंशन योजनाएं। और इससे भी बुरी बात तो यह है कि आपने और आपके नियोक्ता ने योजनाओं से भले ही पैसा डाला हो, पर इस बात की अब कोई गारंटी नहीं है कि जब आप इसे वापस निकालने का फैसला करेंगे तब तक यह पैसा वहाँ बचेगा। ऐसा इसलिए है क्योंकि 401 और सुपर एन्यूशन जैसी योजनाएं बाजार की शक्तियों के अधीन होती हैं। दूसरे शब्दों में, आपके पास इस खाते में एक दिन दस डॉलर हो सकते हैं, परंतु अगर स्टॉक मार्केट क्रैश हो जाता है, जैसा कि कभी-कभार ही होता है, तो आपके दस डॉलर आधे हो सकते हैं या फिर पूरी तरीके से साफ भी हो सकते हैं। आजीवन आमदनी की गारंटी जा चुकी है और जिन लोगों के पास ये योजनाएं हैं उनमें से कितने को यह एहसास है कि वास्तव में इसका क्या मतलब है। इसका मतलब तो यह हो सकता है कि जो लोग पैंसठ की उम्र में रिटायर होते हैं और अपनी सुनिश्चित योगदान वाली पेंशन योजना पर जीना शुरू कर देते हैं, उनका पैसा पचहत्तर वर्ष की उम्र तक पहुंचते-पहुंचते ख़त्म हो जाए। फिर वे क्या करेंगे? शायद अपने बायोडाटा की धूल साफ करेंगे और सरकार की सुनिश्चित लाभ वाली पेंशन योजना के बारे में। देखिए, अमेरिका में सामाजिक सुरक्षा के 2032 में और मेडियोकर के 2005 में दिवालिया होने की आशंका है और यह उस समय होगा जब बेबी बूमर्स को इसकी ज़रूरत पड़ेगी।
आज भी आमदनी के रूप में सामाजिक सुरक्षा ज़्यादा नहीं देती है। उस समय क्या होगा जब सात दशमलव सात करोड़ बेबी बूमर्स उस धन को वापस मांगेंगे जो उन्होंने जमा किया था, परंतु उन्हें वह वहाँ नहीं मिलेगा। 1988 में राष्ट्रपति क्लिंटन ने लोकप्रिय नारे सामाजिक सुरक्षा को बचाओ को काफ़ी समर्थन मिला था। बहरहाल, डेमोक्रेटिक सीनेटर अर्नेस्ट हॉलिंग्स ने संकेत किया था, स्पष्ट रूप से सामाजिक सुरक्षा को बचाने का पहला उपाय यह है कि इसे लूट करना, इसे लूटना बंद करना होगा। दशकों से संघीय सरकार ही इस स्थिति के लिए जिम्मेदार है, क्योंकि वह अपने खर्च के लिए रिटायरमेंट के धन को उधार ले रही है। कई राजनेता यह सोचते हैं कि सामाजिक सुरक्षा एक धरोहर या संपत्ति ना होकर आमदनी है, जिसे खर्च किया जा सकता है। बहुत सारे लोग सरकार से उम्मीद लगाए बैठे हैं। मैं पुस्तक लिखता हूँ और शैक्षणिक बोर्ड गेम कैश फ्लो जैसे प्रोडक्ट बनाता हूँ, क्योंकि हम औद्योगिक युग के अंत और सूचना युग की शुरुआत में खड़े हैं। नागरिक होने के नाते मुझे इस बात की चिंता है कि हम औद्योगिक युग और सूचना युग के अंतरों को सामना करने के लिए ठीक से तैयार नहीं हैं, और उनमें से एक अंतर यह है कि हम अपने रिटायरमेंट के वर्षों के लिए किस तरह आर्थिक तैयार करें। स्कूल जाओ और सुरक्षित नौकरी ढूंढो का विचार 1930 से पहले पैदा हुए लोगों के लिए बहुत अच्छा था। आज सबको स्कूल जाने की ज़रूरत है ताकि वे अच्छी नौकरी पाना सीख सकें, परंतु हमें यह भी जानने की ज़रूरत है कि निवेश कैसे किया जाए, और निवेश करना एक ऐसा विषय है जो स्कूल में कभी नहीं सिखाया जा सकता। औद्योगिक युग का दिया गया एक दुख यह भी है कि बहुत सारे लोग अपनी व्यक्तिगत समस्याओं को उलझाने के लिए सरकार पर निर्भर हो गए हैं। अपनी व्यक्तिगत आर्थिक ज़िम्मेदारी सरकार पर सौंपने के कारण आज हम ज़्यादा बड़ी समस्याओं का सामना कर रहे हैं। ऐसा अनुमान है कि 2020 तक साढ़े सत्ताईस करोड़ अमेरिकी होंगे, जिनमें से 10 करोड़ किसी न किसी तरीके की सरकारी समर्थन की आशा कर रहे होंगे। इनमें संघीय कर्मचारी, रिटायर्ड सैनिक, डाक विभाग के कर्मचारी, शिक्षक और अन्य सरकारी कर्मचारी होंगे। साथ ही सामाजिक सुरक्षा और मीडियोकर के भुगतान की आशा करने वाले रिटायर्ड लोग भी होंगे। अनुबंध के हिसाब से उनके द्वारा ऐसी आशा करना उचित है, क्योंकि किसी न किसी तरीके से ज़्यादातर लोग सरकार के वायदे में निवेश कर रहे हैं। दुर्भाग्य से बहुत वर्ष तक बहुत ज़्यादा वायदे किए जा सकते हैं और उन्हें पूरा करने में समय अब आ रहा है।
मुझे नहीं लगता कि आर्थिक वादे पूरे किए जा सकते हैं। अगर हमारी सरकार इन वादों को मुताबिक भुगतान करने के लिए टैक्स को और बढ़ाएगी तो अमीर लोग भागकर उन देशों में चले जाएँगे जहाँ टैक्स या यहाँ की तुलना में काफ़ी कम होगा। सूचना युग में ऑफशोर का अर्थ दूसरे देश के टैक्स स्वर्ग नहीं होगा। ऑफशोर का मतलब साइबर स्पेस हो सकता है। एक बड़ा परिवर्तन दहलीज पर खड़ा है। मुझे राष्ट्रपति जॉन एफ कैनेडी की चेतावनी याद आती है, एक बड़ा परिवर्तन दहलीज पर खड़ा है, तो वह परिवर्तन अब हमारे ठीक सामने खड़ा है। निवेशक बने बिना निवेश कटना। सुनिश्चित लाभ वाली पेंशन योजनाओं से सुनिश्चित या ऐसे छोटे बिजनेस शुरू करते हैं जिन्हें वे आसानी से नियंत्रित कर सकते हैं। सुनिश्चित योगदान वाली रिटायरमेंट योजनाओं की वजह से वे आज आई क्वाड्रेंट की ओर बढ़ रहे हैं, जहाँ उन्हें रिटायर होने के बाद सुरक्षा मिलने की आशा है। दुर्भाग्य से आई क्वाड्रेंट में सुरक्षा होती नहीं है। यही तो जोखिम का क्वाड्रेंट है, क्योंकि Cashflow Quadrant के बाएं हिस्से में बहुत से लोग सुरक्षा की तलाश करते हुए आते हैं, इसलिए स्टॉक मार्केट प्रतिक्रिया करते हुए उनकी मदद करता है। इसीलिए आप नीचे लिखे शब्द इतनी बार ज़्यादा बार सुनते हैं। पहला, डाइवर्सिफिकेशन। जो लोग सुरक्षा चाहते हैं वे डाइवर्सिफिकेशन शब्द को बहुत ज़्यादा प्रयोग करते हैं। क्यों? क्योंकि डाइवर्सिफिकेशन की रणनीति ना हारने वाली रणनीति है। यह जीतने के निवेश रणनीति नहीं है। सफल या अमीर निवेशक डाइवर्सिफाई नहीं करते, यानी अलग-अलग क्षेत्रों की कंपनियों के शेयर नहीं खरीदते हैं। वे अपने प्रयासों को केंद्रित करते हैं। वॉरेन बफे, जो शायद दुनिया के सबसे बड़े निवेशक हैं, डाइवर्सिफिकेशन के बारे में कहते हैं, जो रणनीति हम अपनाते हैं उसमें हम स्तरीय डाइवर्सिफिकेशन सिद्धांत का पालन नहीं करते हैं। इसलिए बहुत से विद्वान कहते हैं कि पारंपरिक निवेशों के बजाय हमारी रणनीति अधिक जोखिम भरी है, परंतु हम उनसे सहमत नहीं हैं। हमारा मानना यह है कि पोर्टफोलियो अत्यंत सीमित होने से जोखिम कम होता है, बशर्ते हम शेयर खरीदने से पहले निवेशक उस कंपनी के बारे में प्रबलता से सोचता हो और उसके आर्थिक लक्षणों के प्रति आरामदेह महसूस करता हो। दूसरे शब्दों में वॉरेन बफे कह रहे हैं कि पोर्टफोलियो पर केंद्रित होना, पोर्टफोलियो कंसंट्रेशन या चुनिंदा निवेशों पर केंद्रित रहना डाइवर्सिफिकेशन से बेहतर रणनीति है। उनके हिसाब से डाइवर्सिफिकेशन के बजाय केंद्रित होने में ज़्यादा स्मार्टनेस की ज़रूरत पड़ती है।
इसके लिए आपके विचारों और कार्यों में अधिक गहनता की ज़रूरत पड़ती है। उन्होंने आगे लिखा है कि औसत निवेशक अस्थिरता से बचते हैं क्योंकि वे अस्थिरता को जोखिम भरा मानते हैं। इसके बजाय वॉरेन बफे कहते हैं, दरअसल सच्चा निवेश अस्थिरता का स्वागत करता है। आर्थिक दलदल से बाहर निकलने और आर्थिक स्वतंत्रता पाने के लिए मेरी पत्नी और मैंने डाइवर्सिफिकेशन कभी नहीं किया। हमने अपने निवेश केंद्रित किए। दूसरा, ब्लू चिप स्टॉक्स। सुरक्षित मानसिकता वाले निवेशक आमतौर पर ब्लू चिप कंपनी के शेयर खरीदते हैं क्योंकि वे उन्हें ज़्यादा सुरक्षित मानते हैं। वे यह भूल जाते हैं कि कंपनी अधिक सुरक्षित हो सकती है, परंतु शेयर बाजार सुरक्षित नहीं है। तीसरा, म्यूचुअल फंड्स। जो लोग निवेश के बारे में बहुत कम जानकारी रखते हैं, वे किसी फंड मैनेजर को अपना पैसा सौंपकर अधिक सुरक्षित महसूस करते हैं, जिसके बारे में उन्हें आशा होती है कि वह उनसे ज़्यादा अच्छा काम करेगा। जो लोग प्रोफेशनल निवेशक बनना ही नहीं चाहते हैं, उनके लिए यह एक स्मार्ट रणनीति हो सकती है। समस्या यह है कि रणनीति तो स्मार्ट है, परंतु इसका यह अर्थ नहीं है कि म्यूचुअल एडवाइज़र आपको बिल्कुल सही स्टॉक खरीद कर दे। सच तो यह है कि अगर स्टॉक मार्केट गिरता है तो हम म्यूचुअल फंड मेल्टडाउन देख सकते हैं, जो उतनी ही भीषण विपत्ति होती है जितनी 1610 में हुई क्यूलोपोनिया की दुर्घटना, 1620 में साउथ सी बबल और मेल्टडाउन और 1990 में जंक बॉन्ड का बम विस्फोट। आज बाजार ऐसे करोड़ों लोगों से भरा पड़ा है जिनकी मूलभूत मानसिकता सुरक्षा की है, परंतु बदलती हुई अर्थव्यवस्था उन्हें Cashflow Quadrant के बाएं सिरे से दाएं सिरे में आने के लिए मजबूर कर रही है, जहां इस तरीके की सुरक्षा और दरअसल कोई अस्तित्व ही नहीं है। बहुत से लोग सोचते हैं कि उनकी पेंशन योजनाएं सुरक्षित हैं, जबकि दरअसल वे सुरक्षित नहीं हैं। इसलिए यह चिंता बी और आई दोनों ही क्वाड्रेंटों में शिक्षित बने रहने के लिए मेहनत करता हूँ और चाहे जो हो उसके लिए तैयार रहते हैं। जो व्यक्ति तैयार होता है वह समृद्ध होगा, भले ही अर्थव्यवस्था किसी भी दिशा में जाए और कभी भी जाए। अगर इतिहास सही सूचक है तो जो व्यक्ति 75 साल की उम्र में जी चुका है उसे एक मंदी और दो बड़े रिसेशन से गुजरना पड़ता है।
मेरे माता पिता ने मंदी झेली थी, परंतु बेबी बूमर्स ने नहीं झेली है। अब तक और पिछली मंदी को आए साठ साल से ज़्यादा समय हो चुका है। आज हम सबको सिर्फ़ सुरक्षा की, सिर्फ़, आज हम सबको सिर्फ़ नौकरी की सुरक्षा के बारे में ही चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है। हमें इसके अलावा कई अन्य चीज़ों के बारे में भी चिंतित होने की ज़रूरत है। मैं सोचता हूँ कि हमें अपनी खुद की दीर्घकालीन आर्थिक सुरक्षा के बारे में भी चिंतित होने की ज़रूरत है और उस ज़िम्मेदारी को कंपनी या सरकार के भरोसे छोड़ने की कतई ज़रूरत नहीं है। आधिकारिक रूप से समय तब बदल गया जब कंपनियों ने कहा कि वे आपके रिटायरमेंट के बाद की ज़िंदगी के लिए जिम्मेदार नहीं हैं। जब उन्होंने सुनिश्चित योगदान वाली रिटायरमेंट योजना अपना ली तो संदेश यह था कि आप अपने खुद के रिटायरमेंट में निवेश करने के लिए जिम्मेदार हैं। आज हम सबको अधिक समझदार निवेशक बनने की ज़रूरत नहीं है। हम सबको बाज़ार के उतार चढ़ाव और परिवर्तनों के बारे में निरंतर जागरूक रहने की ज़रूरत है। मैं सुझाव देता हूँ कि आप निवेश करने के लिए किसी दूसरे को पैसा देने के बजाय खुद निवेशक बनना सीखें। अगर आप अपना धन किसी म्यूचुअल फंड या किसी सलाहकार को सौंप देते हैं तो हो सकता है आपको यह पता लगाने के लिए पैंसठ साल की उम्र तक इंतज़ार करना पड़े कि उस व्यक्ति ने सही काम किया है या नहीं। अगर उन्होंने सही नहीं किया है तो हो सकता है कि आपको ज़िंदगी भर काम करना पड़े। लाखों लोगों को यही करना पड़ेगा, क्योंकि तब तक निवेश करना या निवेश करने के लिए सीखना के लिए बहुत देर हो चुकी होगी। जोखिम का प्रबंधन कटना सीखते। कम जोखिम के साथ अधिक लाभ वाले सौदों में निवेश करना संभव है। आपकी बस यह सीखना है कि ऐसा कैसे किया जा सकता है। यह कठिन नहीं है। दरअसल यह बहुत हद तक साइकिल चलाना सीखने की तरह है। शुरुआत में आप गिर सकते हैं, परंतु कुछ समय बाद गिरना बंद हो जाता है और निवेश करने की आदत पड़ जाती है। ठीक उसी तरह जिस तरह हम में से ज़्यादातर लोगों ने साइकिल चलाने की आदत पड़ जाती है। Cashflow quadrant के बाएँ हिस्से के साथ समस्या यह है कि अधिकांश लोग आर्थिक जोखिम से बचने के लिए वहाँ जाते हैं। मेरा सुझाव यह है कि जोखिम से बचने के लिए बजाय मेरा सुझाव यह है कि जोखिम से बचने के बजाय आप यह सीखें कि आर्थिक जोखिम का प्रबंधन किस तरीके से किया जा सकता है।
जोखिम लेना। जो लोग जोखिम लेते हैं, वे दुनिया को बदल देते हैं। बहुत कम लोग जोखिम लिए बिना अमीर बन पाते हैं। आज बहुत ज़्यादा लोग जीवन के जोखिमों को ख़त्म करने के लिए सरकार पर निर्भर हो चुके हैं। सूचना युग की शुरुआत उस तरीके की बहुत बड़ी सरकार का अंत है, जिसे हम जानते हैं। बड़ी सरकार अब बहुत ज़्यादा खर्चीली हो चुकी है। दुर्भाग्य से दुनिया भर के जो करोड़ों लोग जीवन भर के लिए गारंटियों और पेंशन के विचार पर निर्भर हो चुके हैं, वे आर्थिक रूप से पीछे छूट जाएंगे। सूचना युग का अर्थ यह है कि हम सबको अधिक आत्मनिर्भर बनने और बड़े होने की ज़रूरत है। मेहनत से पढ़ी और सुरक्षित नौकरी ढूंढे। औद्योगिक युग का विचार यह है कि हम अब उस युग में नहीं हैं। समय बदल रहा है। समस्या यह है कि कई लोगों के विचार नहीं बदले हैं। वे अब भी सोचते हैं कि उन्हें कुछ मिलने की गारंटी है। कई लोग अभी भी सोचते हैं कि आई क्वाड्रेंट उनकी ज़िम्मेदारी नहीं है। उन्हें लगता है कि जब उनके काम करने के दिन खत्म हो जाएंगे तो सरकारी या बड़ी कंपनी या लेबर यूनियन या उनका म्यूचुअल फंड या उनकी परिवार उनकी देखभाल करेगा। उनके लिए मैं आशा करता हूँ कि वे सही हों। ऐसे लोगों को यह पुस्तक आगे पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। मेरे एक डैडी ने यह कीमत चुकाई थी, दूसरे डैडी ने यह कीमत नहीं चुकाई। इसके बजाय उन्होंने एक अलग तरीके की कीमत चुकाई।
आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने यह Audio Book यहाँ तक सुनी है। अगर आपने यह Audio Book ध्यानपूर्वक सुनी है तो यह सवाल आपके लिए है। क्या यह संभव है कि कोई अपना बिजनेस एक या उससे अधिक समय तक छोड़कर कहीं चला जाए और उसके वापस आने के बाद उसका बिजनेस पहले से बेहतर व लाभदायक स्थिति में मिले? अगर संभव है तो वह कौन से बिजनेस हैं? आपके कीमती जवाबों का इंतजार मुझे कमेंट सेक्शन में रहेगा। और अगर आपको हमारी Audio Book सुनना पसंद है तो आप हमें लाइक या डिसलाइक करके बता सकते हैं, बिना ये सोचे कि मेरे एक डिसलाइक या लाइक से क्या फ़र्क पड़ेगा। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।